जै श्री कृष्णा मित्रो प्राचीन द्वार का नगरी में जब लोग दीपावली का पर्व मना रहे थे तभी भगवान श्री कृष्ण ने अपने भक्तों को आशिर्वात देने के लिए नगर भ्रमण का निर्ने लिया रातरी के समय दीपों की रोष्णी से नगर जगमग कर रहा था भगवान श्री कृष्ण के चहरे पर मुस्कान थी और उनके दिल में संसार के लिए असीम करुणा इस पावन रात उन्होंने अपने भक्तों को जीवन के गहरे रहस्यों और सफल जीवन के मार्ग पर चलने की प्रेणा दी एक जीवन के प्रती संतुलित द्रिष्टिकोन श्री कृष्ण ने कहा जीवन में सुख्रुख दोनों आएंगे परन्तु हमें अपने धैर्य को नहीं खोना चाहिए जीवन में जो भी कठिनाई आती है वह हमें भीतर से और भी मस्बूत बनाती है दो कर्तव्य और प्रेम श्री कृष्ण का जीवन इस बात का प्रतीक था कि कैसे एक व्यक्ति अपने कर्तव्यों को निभाते हुए भी प्रेम पूर्ण जीवन जी सकता है उन्होंने अर्जुन को गीता का उप्देश देते हुए सिखाया कि कर्तव्य से बढ़कर कोई धर्म नहीं होता तीन धैर्य और संधर्ष जब श्री कृष्ण ने बचपन में कंस का सामना किया और अपनी बहन सुभद्रा की रक्षा के लिए दुर्योधन से लड़े तो उन्होंने यह सिखाया कि सच्चाई के लिए संधर्ष करना जरूरी है दीपावली हमें यह याद दिलाते हैं कि जैसे श्री कृष्ण ने अंधकार का नाशकर प्रकाश फैलाया वैसे ही हमें अपने भीतर के अंधकार को मिटाना चाहिए 4. समरपन और निस्वार्थता श्री क्रिश्न का जीवन निस्वार्थ प्रेम और समर्पन का प्रतीक है उन्होंने हमेशा दूसरों के भले के लिए कार्य किया गोवर्धन परवत उठाकर गामवासियों की रक्षा करने के प्रसंद में उन्होंने बताया कि सामुहिक उत्थान के लिए व्यक्तिकत बलिदान आवश्यक होता है पांच प्रेम का महत्व गोपियों के साथ रासलीला से लेकर राधा के प्रती उनके निस्वार्थ प्रेम तक श्रीकृष्ण का जीवन यह सिखाता है कि प्रेम ही परम सत्य है दीपावली का पर्व भी प्रेम और स्नेह का प्रतीक है जो हमें एक दूसरे के करीब लाता है छे निर्भीक्ता का पाठ श्रीकृष्ण ने अपने भक्तों को हर परिस्थिती में निर्भीक रहने का संदेश दिया उनका जीवन यह सिखाता है कि अगर आप सत्य के पध पर चड़ रहे हैं तो कोई भी शक्ति आपको रोक नहीं सकती समापन श्रीकृष्ण ने कहा आज की दीपावली तुम्हें यह सिखाए कि जो भी प्रकाश तुम अपने जीवन में लाना चाहते हो उसके लिए तुम्हें अपने भीतर के अंधकार को समाप्त करना होगा हर व्यक्ति के भीतर एक विशालक्षमता है अपने भीतर के असीमित शक्तियों को पहचानो और अपने जीवन को सार्थक बनाव संदेश भगवान श्री कृष्ण की यह प्रेनादायक कथा न केवल दीपावली के पर्व को रोशन करती है बलकि हमारे जीवन को भी उजाला देती है दीपावली की यह रात हमें हर प्रकार के अंधकार से मुक्ति पाने का मार्ग दिखाती है और जीवन में एक नया प्रकाश लेकर आती है जै श्री कृष्णा मित्रो जै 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 तो हमारे जीपावली की तो हमारे जाए तो हमारे जाए लेकर प्रकाश देशने है कर दो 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 कर दो